How to download auto passport size Photoshop action. अगर आप फोटोशॉप के अंदर पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो बनाना चाहते हैं वही मात्र एक क्लिक करके, तो मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक से जुड़ा है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह फोटोशॉप के अंदर मात्र एक क्लिक करके किसी भी फ़ोटो का पासपोर्ट साइज़ क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। आप में से काफ़ी लोग ऐसे होंगे जिनका फ़ोटो का स्टूडियो होगा, या कुछ लोग ऐसे होंगे जो फ़ोटोशॉप का काम करते हैं और वो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो को बहुत ज़्यादा बनाते हैं। उनको मैनुअल तरीके से बनाना पड़ता है, लेकिन वो चाहते हैं कि बस एक क्लिक करके उनका काम हो जाए। तो देखिए यहाँ मैं एक एक्शन का यूज़ कर रहा हूँ, फिलहाल मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मेरे पास में एक एक्शन है जो कि मैंने एक 4x6 size में बना रखा है, एक 5x6 size में बना रखा है। तो ये फ़ोटो मेरे पास में है। इसको देखिए मैं एक्शन पे क्लिक करता हूँ और then यहाँ से प्ले वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। प्ले वाले ऑप्शन में क्लिक करती ये जो हमारी पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो है इसको फिलहाल मैं साइड कर देता हूँ। ये हमारी 4x6 size में कन्वर्ट हो चुकी है। तो यहाँ से मैं आपको इमेज साइज भी दिखा देता हूँ, यहाँ से मैं इंचेस कर देता हूँ। ये देखिए 4x6। अगर आपको 5x7 में चाहिए, इसको फिलहाल मैं यहाँ से नो करता हूँ और यहीं पर देखिए 5x7 है, इसको यहाँ से मैं प्ले करता हूँ। प्ले करते देखिए ये हमारी जो पासपोर्ट साइज फ़ोटो है 5x7 में आ चुकी है। यहाँ से मैं आपको इसका साइज भी दिखा देता हूँ। तो आप इस टूल को बहुत ही आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल इसको देखिए यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ, इसको भी यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ। और अब हम अपने इस एक्शन को इसके अंदर स्टोर करना सीखेंगे। तो फिलहाल यहाँ से मैं इस एक्शन को रिमूव कर देता हूँ ताकि मैं आपको बिल्कुल फ्रेश तरीके से इस एक्शन के बारे में बता सकूँ। तो अगर आप इस एक्शन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस वेबसाइट का लिंक मिलेगा। आपको यहाँ शॉप पे आना है। शॉप पे आने के बाद देखिए auto passport size photo action 5x7 size, आप इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने यहाँ डाउनलोड का ऑप्शन आता है। नॉर्मल आप डाउनलोड पे क्लिक करिए। इसका प्राइस बिल्कुल फ्री है, देखिए बिल्कुल जीरो है। तो मैं यहाँ डाउनलोड वाले ऑप्शन में क्लिक करता हूँ। डाउनलोड वाले ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ अपनी डिटेल फिलअप करनी है, first name, last name, phone number, email ID। तो चलिए डिटेल में फिलअप कर देता हूँ। यहाँ डिटेल मैंने फिलअप कर दी है। अब मैं सीधा प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करता हूँ। प्लेस ऑर्डर पर क्लिक करते देखिए आपको ये जो ब्लू कलर में दिखाई दे रहा है button passport size photo action zip file, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने इसकी जो जिप फाइल है वो आ जाएगी। हमारी डाउनलोड हो चुकी है। इस फाइल को अनजिप करने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं आने वाले टाइम में आप सभी लोगों के लिए ऐसे ही यूजफुल फोटोशॉप के प्लगइन लाने वाला हूँ, जिसका इस्तेमाल करके आपका फोटोशॉप पे काम और भी ज़्यादा आसान होने वाला है। तो चलिए हम इस फाइल को अनजिप कर लेते हैं। ये देखिए ये हमारी फाइल है, इसको फिलहाल मैं कॉपी कर लेता हूँ।
और एक नए फोल्डर में मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। आपके पास भी कुछ इसी तरह की फाइल डाउनलोड होगी। आप इसे राइट क्लिक करिए, एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करिए और इसे अनजिप कर लीजिए। इसमें किसी भी तरह का कोई पासवर्ड नहीं लगा है तो नॉर्मल आपकी फाइल डाउनलोड हो जाएगी। अब आपके सामने देखिए ये फ़ोटोशॉप का एक्शन फाइल है, लेकिन उससे पहले आप अपना फ़ोटोशॉप ओपन कर लीजिए। यहाँ देखिए मैंने फ़ोटोशॉप ओपन कर रखा है। इसको फिलहाल मैं एक्शन को यहाँ से हटा देता हूँ। आपको यहाँ विंडोज़ पे आना है और जो आपको ये एक्शन बटन वाला ऑप्शन दिखाई देता है इस पर क्लिक करिए। अभी देखिए फ़िलहाल किसी भी तरह का एक्शन यहाँ ऐड नहीं है। इसको यहाँ से मैं छोटा कर देता हूँ। जैसे देखिए मैं यहाँ डबल क्लिक करूँगा, यहाँ जो ये एक्शन है ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो यहाँ मैं डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ देखिए ये एक्शन ऑटोमेटिकली आ चुका है। अब आपकी कोई सी भी फ़ोटो, तो फिलहाल मैं एक नई फ़ोटो यहाँ ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए एक फ़ोटो है जिसका कि मुझे पासपोर्ट साइज बनाना है। आपके पास भी कुछ इसी तरह की फ़ोटो होगी। अभी देखिए क्या है, अगर आपकी जो फ़ोटो है जो ओरिजिनल साइज में, अगर आप उस पर इस एक्शन को अप्लाई करेंगे, यहाँ से देखिए मैं प्ले करता हूँ, अभी यहाँ कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा है क्योंकि फ़ोटो का जो साइज़ है हमने कन्वर्ट नहीं किया। तो सबसे पहले तो आपको अपने इस फ़ोटो का साइज़ पासपोर्ट साइज़ में कन्वर्ट करना होगा। आप यहाँ क्रॉप टूल पे क्लिक करिए। क्रॉप टूल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ इसका साइज़ डालिए, जो भी आपको साइज़ डालना है। तो फिलहाल इसको मैं यहाँ सेलेक्ट कर देता हूँ और आपको 3.5 सेंटीमीटर, 4.5 सेंटीमीटर और यहाँ 300 करके इसको सेलेक्ट कर लेना है। और इसको आप जितना भी आप रखना चाहते हैं फ़ोटो को उतना रखिए। तो फिलहाल इसको मैं बड़ा कर देता हूँ थोड़ा सा, ये मैंने बड़ा कर दिया है। इसको मैं एंटर करता हूँ। फ़ोटो का जो साइज़ है हमारे सामने आ चुका है, जो कि हमें पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो चाहिए। तो सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोटो का साइज़ अपने अकॉर्डिंग कन्वर्ट कर लेना है। उसके बाद अगर आपको 4x6 में चाहिए तो नॉर्मल आप प्ले वाले बटन पर क्लिक करिए। ये देखिए 4x6 size में आ गई। अगर आपको ये 5x7 size में चाहिए तो फिलहाल इसको मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। यहाँ से मैं 5x7 size कर रहा हूँ और प्ले पे क्लिक कर देता हूँ। इस पर क्लिक करते देखिए हमारी 5x7 size में आ गई। इस वाले साइज में देखिए मैंने एक बॉर्डर लगा रखा है, लेकिन अगर मैं बात करूँ 4x6 size की, यहाँ से मैं 4x6 size select कर रहा हूँ। सीधा प्ले वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ देखिए किसी भी तरह कोई बॉर्डर नहीं है। अगर आप यहाँ बॉर्डर देना चाहते हैं तो यहीं लेयर का ऑप्शन होता है, आप इस पर डबल क्लिक करिए और यहाँ आपको स्टॉक का ऑप्शन दिखाई देगा। इस पर क्लिक करके आप अपने अनुसार बॉर्डर दे सकते हैं। इसके बाद आप इसे अपने प्रिंटर से प्रिंट आउट कर सकते हैं या किसी भी लैब से प्रिंट आउट कर सकते हैं। अगर आप इसकी एक शॉर्टकट की बनाना चाहते हैं तो वो भी आप बना सकते हैं। तो फिलहाल इसको यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ। यहाँ देखिए एक्शन है, इस पर मैं डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो ओपन होगी। अभी यहाँ देखिए जो की है हमारी कोई भी की सेट नहीं हो रखी, तो फिलहाल यहाँ से मैं F12 कर देता हूँ, वो भी कंट्रोल के साथ में, कंट्रोल शिफ्ट के साथ में।
तो फिलहाल हम इसको हटा देते हैं, हम नॉर्मल F12 करेंगे। अब मैं ओके पे क्लिक करता हूँ। अभी ऑलरेडी पहले से शॉर्टकट है, तो चलिए मैं फ़िलहाल कुछ और कर देता हूँ। F10 control के साथ F10 करता हूँ और ओके पे क्लिक करता हूँ। कंट्रोल के साथ F10 मेरा सेट हो चुका है, ये फ़ोटो है। अब इसको यहाँ से देखिए मैं क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं कंट्रोल के साथ F10 press करता हूँ। ये देखिए शॉर्टकट की हमारी बन चुकी है और ये फ़ोटो भी हमारे सामने पासपोर्ट साइज में आ चुकी है। तो आप इस तरह बहुत ही आराम से photoshop action का इस्तेमाल करके किसी की भी पासपोर्ट साइज को 4x6 size में कन्वर्ट कर सकते हैं और 5x7 size में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर आपको एक्शन को इंस्टॉलेशन करने में किसी भी तरह की कोई परेशानी आए तो आप मुझसे कांटेक्ट करिए, मैं आपकी पूरी सपोर्ट करूंगा आपका ये एक्शन आपके फोटोशॉप में सेट करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में और भी नए नए फोटोशॉप के एक्शन के साथ में।